हाँ अमेरिका बहुत बड़ा है लेकिन एक बहुत बड़ा दोस एक महान प्रश्ट जिसका उतर कभी नहीं दिया गया है और इस्त्रियों पर अपने तीस वर्सों के सोद के बावजूद जिसका उतर मैं नहीं दे पाया हूँ एक औरत क्या चाहती है एक इनसान का अचेतन दूसरे के चेतन से गुज़रे बिना उस पर प्रतिकिरिया कर सकता है प्रेम और काम काम और प्रेम बस यहीं तो है जिस तरह किसी को आस्था के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता उसी तरह किसी को नास्तिक्ता के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता पुरूस जितना सोचते हैं उससे कहीं अधिक नैतिक होते हैं और जितना वे सोच सकते हैं उससे कहीं अधिक अनैतिक पुरोष तब तक मजबूत होते हैं जब तक वे एक मजबूत विचार प्रती निधित्व करते हैं जब वे इसका विरोध करते हैं तो वे सक्तिहीन हो जाते हैं विचार और महत्वपुन खोजोग और समस्याओं के समाधान के छेत्र में महान नर्णय किवल एक ब्यक्ति के लिए संभव है जो एकांत में काम करता है अधिकांस लोग वास्तों में स्वतंतता नहीं चाहते क्योंकि स्वतंता में जिमेदारी ही सामिल है और अधिकांस लोग जिमेदारी से तरते हैं लालसां और अभाव के रूप में प्रेम आत्म सम्मान को कम करता है एक अप्रिय विचार को असत्य मानना मानो सुभाव की एक प्रवित्य है और फिर इसके खिलाब तर्ग खोजना आसान है किसी वस्तों के प्रती प्रेम की प्रवित्य उसे प्राप्त करने के लिए महारत की मांग करती है और यदि किसी व्यक्ति को लगता है कि वे वस्तों को नियंत्रित नहीं कर सकते हैं या इससे खत्रा महसूस करते हैं तो वे इसके प्रती नाकारात्मक कारे करते हैं मनुस्य तब तक सक्तिसाली है जब तक वह किसी ससक्त योजना का प्रती निधित्व करता है और जब तक वह इसका विरोध करता है तो निर्बल हो जाता है नहीं हमारा विज्ञान कोई ब्रह्म नहीं है लेकिन एक ब्रह्म या माल लेना होगा कि विज्ञान हमें जो नहीं दे सकता है वह हमें कहीं और मिल सकता है कभी कभी सिगार बस एक सिगार होता है आपकी कमजोरियों में से ही आपकी ताकत आएगी एक दिन पीछे मुड़कर देखें तो संघर्ष की एक वर्ष आपको सबसे सुन्दर दिनों की रूट में प्रभावित करेंगे हर जीवन का लक्ष मृत्यू है मन एक हिमखंड की तरह है यह पानी की उपर अपने एक सात्मे हिस्से के साथ तहरता है इस धारणा से बचना असंभव है कि लोग आव तोर पर माप के जोट मानकों का उप्योग करते हैं कि वे अपने लिए सक्ति सफलता और धन की तलाज करते हैं और दोसरों में उनकी प्रसंसा करते हैं और यहां की वे जीवन में वास्तविक मुल्य को कम आगते हैं एक धर्म बले ही वह खुद को प्रेम का धर्म कहता है उसे उन लोगों के लिए कठोर और प्रेमहीन होना चाहिए जो इससे संबंधित नहीं है स्वप्ण बाहं प्राकृतिक के दबाव से आत्म की मुक्ति है अगर तुम नहीं कर सकते हो तो छोड़ दो सब्द और जादू सुरुवात में एक ही चीज थे और आज भी सब्द अपनी अधिकांस जादूई सकतियों को बरकरार रखते हैं जब हम प्यार करते हैं तो हम कभी भी दुख के खिलाब इतने रक्षा ही नहीं होते हैं सुहम के प्रती पूरी तरह इमानदार होना एक अच्छा व्यायाम है जो प्रतिक्षा करना जानता है उसे किसी रियायत की ओसकता नहीं है ज्यान के वल जितने अधिक मनुस्यों के लिए सुलव हो जाते हैं उतना ही व्यापक रूद में धार्मिक विश्वास का पता नहीं होता है मेरा प्यार मेरे लिए कुछ मुल्यवान है जिससे मुझे बिना सोचे समझे फेकना नहीं चाहिए प्यार और काम हमारी मानौता की अधार सिला है हम कभी दुख के प्रती इतने असाहाय नहीं होते जितना की जब हम प्यार करते हैं हम वही हैं जो हम हैं क्योंकि हम वही हैं जो हम थे और मानो जीवन और उद्देश्यों की समस्याओं को हल करने के लिए जो आवस्यक है वह नैतिक अनुमान नहीं बलकि अधिक क्यान है एक ब्यक्त जितना बाहर से परिपूर्ड होता है उसके अंदर उतने ही अधिक राक्छस होते हैं जब किसी के पास वह नहीं होता जो वह चाहता है तो उसे वही चाहिए जो उसके पास है एक महिला कभी भी ऐसे पूरुस के साथ सेक्स नहीं चाहेगी जो उसके संकेद नहीं समस्ता गाईस ये 35 कोर्स जो कि आपके जिन्दगी में एक नया बदलाव लाएंगे ये सिग्मेंट फ्रायट के हैं ये कोर्स आपको कैसे लगे हमें कमेंट्स करके जरूर बताईए और आपके सपोर्ट्स आपके प्यार की हमें बहुत जरूरत है तो चैनल को सबस्क्राइब करके हमारे परिवार का हिस्सा बनिये बीडियो देखने के लिए आपको हिर्दय की गहराईयों से बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं नेक्स्ट बीडियो में जै हिंद जै हिंद जै हिंद